नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Aadhaar Classes में। आज हम बात करने वाले हैं railway रिक्रूटमेंट बोर्ड 2018 के बारे में। जी हां, जिन बच्चों ने railway assistant loco pilot and technician का एग्ज़ाम दिया है, ठीक है, तो उनके लिए जो है टायर टू की, ठीक है, जो स्टेज सेकंड है उसका पेपर की एग्ज़ाम डेट आ गई है। मैंने इससे नेक्स्ट वीडियो में, पहली वाली वीडियो में बताया था, ठीक है, तो उसकी एग्ज़ाम की डेट जो है वह 19 नवंबर 2018 है। आज हम बात करेंगे इस वीडियो में railway रिक्रूटमेंट का, ठीक है, बोर्ड का, इसका जो है एएलपी का सिलेबस क्या है। तो जो बच्चे, ठीक है, जिन्होंने बच्चों ने फॉर्म भरा है एएलपी का टेक्नीशियन का, और जिन्होंने बच्चों ने 10+2 की वैकेंसी थी, ठीक है, तो यहाँ पे फॉर्म भरा है, तो उनके लिए सिलेबस की बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है कि उन्हें सेकंड का पेपर का जो है सिलेबस नहीं पता। तो सबसे ज़्यादा दिक्कत इनको आ रही है जिन्होंने टेंथ से बच्चों ने फॉर्म भरा है, ठीक है। तो मैं आपको बताऊंगा इसमें आपको किस तरीके से आपको डाउनलोड करना है, ठीक है। तो बने रहिएगा आप हमारे यूट्यूब चैनल पे और जुड़े रहिएगा आप हमारे यूट्यूब चैनल से, पल पल railway से जुड़ी हुई सारी संबंधित खबरों के बारे में हम आपको बताएंगे, ठीक है। तो कहीं नहीं जाना आपको। इस नोटिफिकेशन जो आया था यह है, ठीक है, एग्ज़ाम का, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा और आपको कहां से डाउनलोड करना है इसका सिलेबस भी, ठीक है। तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको जाना है और वहां से आप अपने इसको सिलेबस को डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अगर आप वहां से डाउनलोड नहीं करना चाहते तो आप इसकी सरकारी रिजल्ट की वेबसाइट पे भी जाके इसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है, या फिर इसकी official website पे भी जाके चेक कर सकते हो। और इसकी official website का भी लिंक इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो आपको क्या करना है, ठीक है, railway की वेबसाइट पे यहाँ पे आना है इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में जाकर। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। देखो यहाँ पे देखो, जब हम इसकी वेबसाइट पे आते हैं, यहाँ पे देखो, ठीक है, हम जो आए हैं यहाँ पे चंडीगढ़ की वेबसाइट पे आ गए हैं, ठीक है। आप किसी भी वेबसाइट पे जा सकते हो, ठीक है, बट हम इसी से यहाँ पे देखो ये जो नोटिफिकेशन दिया गया है syllabus for the post V, ठीक है, इस पर क्लिक करना है आपको, ठीक है। जब इस पर क्लिक करोगे आपके सामने ये वाला टैब खुल के आएगा, ये वाला, ठीक है। ये जो टैब है, ये नई विंडो जो है, ये बहुत ही ज़्यादा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ से ही आपका सिलेबस डाउनलोड होगा, ठीक है। तो मैं इसका भी लिंक जो है इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, तो कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पे लिखा होगा आपके सामने क्या सिलेबस, ठीक है, और सिलेबस के सामने वाला जो लिंक है, ठीक है, वो क्लिक करना है आपको और आपके सामने ये वाला टैब खुल के आ जाएगा। तो जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो ताकि दूसरे बच्चों का भी फ़ायदा हो जाए। तो सबसे पहले बात करते हैं, यहाँ पे देखो, ये हमने इसको जूम कर लेते हैं। यहाँ पे देखो, तो यहाँ पे लिखा है हमारा कि एग्ज़ाम ट्रेड, ठीक है। तो इन्होंने जो किया है ट्रेड के हिसाब से इन्होंने एग्ज़ाम को फॉलो किया है, ठीक है। जैसे सपोज़ करो किसी बच्चे ने कारपेंटर क्या की है, उसने पोस्ट की है, ठीक है, जो आपकी जो ब्रांचें आ रही थी उसने कारपेंटर ली है, तो कारपेंटर पे क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आप कारपेंटर को क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पे ये आ गया है। आप क्या करना है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आप क्लिक करोगे इसको ओपन कर लेना। देखो ये यहाँ पे ओपन हो गया है, ठीक है। जैसे ही आपका ये ओपन होगा तो ये जो कारपेंटर का था, ठीक है, जिस बच्चे ने कारपेंटर की पोस्ट भरी थी तो उसका सिलेबस क्या हुआ, ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये ओपन हो गया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, जब आप नीचे की साइड में आते हो, ये सॉरी ये तो वही हो गया, अभी रुक जाओ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमने इसका सिलेबस डाउनलोड कर लिया है कारपेंटर का, ठीक है। यहाँ पे देखो सिलेबस फॉर सेमेस्टर एग्ज़ाम, ठीक है, जनरल कारपेंटर। जब आप यहाँ पे नीचे की साइड में आते हो तो यहाँ पे इन्होंने देख दिखा रखा है आपको 2014 के अंडर, ठीक है। यहाँ पे ये कौन सा है, यह है आपका देखो 36 पेज हैं टोटल इसमें। तो पहला पेज खुल के आ गया है आपके सामने। सेकंड पेज पे चलते हैं हम। अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि हम सेकंड पेज पे आ गए हैं, जहाँ पे लिखा है फॉर्मेट फॉर सीटीसी। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे यहाँ पे देखो cover page, title, general information ये वगैरह लिखा हुआ है, ठीक है। जैसे ही आप नीचे की साइड में आते हो तो यहाँ पे list of trade community members वगैरह भी लिखा हुआ है, ठीक है। फिर यहाँ पे आते हो थर्ड पेज पे जनरल इन्फॉर्मेशन की बातें लिखी हुई है, ठीक है। जैसे कि आपकी एंट्री क्वालिफिकेशन हाई स्कूल, ठीक है। बट आप सिलेबस की बात कर रहे थे, जो कारपेंटर का सिलेबस है, यहाँ पे इन्होंने क्या है कि यहाँ पे जो दे रखा है इन्होंने सेमेस्टर वाइज के हिसाब से सब्जेक्ट दे रखे हैं, ठीक है। जैसे आपके आईटीआई में या डिप्लोमा में सब्जेक्ट चलते हैं, ठीक है, तो आपको वहाँ से सब्जेक्ट उठाना पड़ेगा, ना कि आपको ऐसी डायरेक्ट यहाँ से सिलेबस मिल जाएगा, ठीक है। जब आप नीचे की साइड में आते हो यहाँ पे देखो, जैसे फर्स्ट सेमेस्टर में आपका सब्जेक्ट कौन सा था, इंजीनियरिंग ड्राइंग, ठीक है। लेकिन अब कौन सा आपका कारपेंटर का कौन सा वो था सेमेस्टर, ठीक है, तो आपको वो चेक करना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे इन्होंने लिख रखा है syllabus for trade of carpenter, ठीक है, अंडर सीटीसी, जो आपका सीटीसी के अंदर आता है, ठीक है। तो यहाँ पे वो आपको फॉलो करना है, जो कि कहाँ पे है, यहाँ पे देख सकते हो ड्यूरेशन सिक्स मंथ, यानी सिक्स मंथ के अंदर आता है, यानी सेकंड सेमेस्टर की बात कर रहा है ये, यानी ये जो कारपेंटर का सिलेबस मिला है ये सेकंड सेमेस्टर में है। तो इस तरीके से आपको चेक करना पड़ेगा, ठीक है। इतनी आसानी से आपको सब्जेक्ट का जो है ये सॉरी हाँ सब्जेक्ट का जो है आपको क्या नहीं मिलेगा, ये आपको सिलेबस नहीं मिल पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो है इसका सिलेबस है कारपेंटर का, जिस तरीके से हमने बताया है आपको, ठीक है। अगर बात करते हैं बुक वर्किंग मशीन की तो ये है, ठीक है, इंट्रोडक्शन यहाँ पे लिखा हुआ है जहाँ पे आपका प्रैक्टिकल की बात करते हैं, बट थ्योरी की बात करते हैं तो ये यहाँ पे जैसे आपका बेसिक शाह हो गया, सर्कुलर शाह हो गया, प्लानिंग मशीन हो गया, wood turning lathe machines, turning tools हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है। फिर अगर बात करते हैं इसकी इसकी डिस्क्रिप्शन भी टाइप की, जैसे ड्रिलिंग मशीन हो गया, ग्राइंडिंग मशीन, अब ठीक है, यूनिवर्सल वुड वर्किंग मशीन हो गया, ठीक है। अब आपके जो हैं यहाँ पे स्प्लिट आते हैं, ठीक है, जहाँ पे इसके टाइप के बारे में दे रखा है, साइज़ के बारे में या पैटर्न के बारे में दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे कोर भी दे रखा है, सेफ्टी वगैरह भी दे रखा है। तो आपको यहाँ से इसको पीडीएफ को डाउनलोड करके चेक करना पड़ेगा। अब हम बात करते हैं उसकी जो बच्चे ट्वेल्थ से हैं, ठीक है, बट उनको अपना सिलेबस नहीं मिल पा रहा है, ठीक है। तो अब हम बात कर लेते हैं उनके लिए, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखो हम बैक आ गए हैं यहाँ पे railway रिक्रूटमेंट बोर्ड की वेबसाइट पे। यहाँ पे आप देख सकते हो, इसका लिंक मैं इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। और जो बच्चे ट्वेल्थ से भी हैं, ठीक है, जिन्होंने फिजिक्स और मैथ्स से फॉर्म भरा था, तो उनके लिए क्या करना है, यहाँ पे देखो, जब आप यहाँ पे यहाँ पे देखो ये पहली लाइन है, दूसरी लाइन, तीसरी लाइन, चौथी लाइन। आपको क्या करना है, इस दूसरी लाइन में चेक करना है आपको, इस वाली लाइन में, ठीक है। जब आप इसको जूम करोगे ये थोड़ा सा यहाँ पे, यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है, तो यहाँ पे आपको मिलेगा, ये देखो, ये दिखाई दे रहा है ना आपको, मैथ्स एंड फिजिक्स सिलेबस, ठीक है। अब मैं यहाँ से इसको वहीं पे लेके जाता हूँ, ये यहाँ पे देखो, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है फिजिक्स एंड मैथ सिलेबस। तो ये जो है ये है ट्वेल्थ बच्चे जो हैं, ठीक है, जिन्होंने ट्वेल्थ पास किया है और उन्होंने एएलपी का फॉर्म भरा है, तो ये उनके लिए है। इसको डाउनलोड करना पड़ेगा आपको, ठीक है। जैसे ही आप डाउनलोड करोगे यहाँ पे, ठीक है, तो इस तरीके से ऑप्शन आएगा आपको, इसको डाउनलोड कर लेना है आपको, ठीक है। अब जब इसको डाउनलोड करे करोगे आप, तो यहाँ पे देखो ये जो है ये इसका सिलेबस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे मैं एक बात और बता दूँ, यहाँ पे जो आपको सिलेबस मिलेगा ये जो है ये बी का है, ठीक है, Set-B का है। अब यहाँ पे देखो जो आपका स्टेज सेकंड की बात करेगा, ये स्टेज सेकंड में जो पेपर आएगा आपका, ठीक है, उसमें दो पार्ट होंगे, ठीक है। जो आपके 19 नवंबर से स्टार्ट हो रहे हैं पेपर, उसमें दो पार्ट होंगे, जिसमें आपका एक तो Set-A होगा, ठीक है आपका, और एक होगा आपका Set-B, कौन सा, बी। तो ये जो है, ये जो सिलेबस बता रहा हूँ मैं Set-B का पहले बता रहा हूँ, Set-A का जो है वह सभी के लिए कॉमन है, ठीक है, आपको ये याद रखना है। तो Set-B का यहाँ पे देखो सिलेबस आ गया है मैथ्स और फिजिक्स वाले के लिए, यहाँ पे देख सकते हो इंटरमीडिएट, ठीक है। इसमें क्या है, मैथ्स के सिलेबस में यहाँ पे देख सकते हो आप क्या क्या दे रखा है इन्होंने, नंबर सिस्टम दे रखा है, रोटेशनल नंबर दे रखे हैं, बॉडमास का रूल दे रखा है, पॉलिनोमियल्स दे रखे हैं, लीनियर इक्वेशन दे रखे हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, अरिथमेटिक दे रखा है इन्होंने।
ठीक है। सिमिलर ट्रायंगल्स दे रखे हैं और कोऑर्डिनेट्स, जियोमेट्री सब कुछ वही है जो मैथ्स में आपका एडवांस को, और अरिथमेटिक तो कम है इसमें, लेकिन एडवांस ज़्यादा है आपका, ये याद रखना है, ठीक है। सारा एडवांस मैथ ही आएगा। फिजिक्स की बात करते हैं, फिजिक्स का तो बिल्कुल सिंपल है, वही सब कुछ दे रखा है इन्होंने। काइनेमेटिक्स, ठीक है, फोर्स ला दे रखे हैं, करंट दे रखी है, साउंड दे रखी है, मैग्नेटिक दे रखा है, रिफ्लेक्शन दे रखा है, ठीक है, सब कुछ वही है इसमें। आपको कहीं नहीं जाना, इसको डाउनलोड करने के लिए कुछ नहीं करना पड़ेगा आपको। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में जाना, वहाँ पे लिखा हुआ ट्वेल्थ सिलेबस, ठीक है, ये आपको मिल जाएगा, तो आप यहाँ से इसको डाउनलोड कर लेना, ठीक है। और जो बच्चे और अदर ब्रांच जो भरी है जिसने, ठीक है, ठीक है, जिन्होंने और अदर ब्रांच भरी है, तो उसको डाउनलोड करने के लिए इसकी वेबसाइट पे जाना पड़ेगा आपको। यहाँ पे ये वाला लिंक भी मैं प्रोवाइड करा दूँगा, तो वहाँ से डाउनलोड कर लेना। अब बात करते हैं Set-A की, कि Set-A में क्या सिलेबस आने वाला है। तो यहाँ पे देखो, ये जो है railway रिक्रूटमेंट बोर्ड का ALP का सिलेबस है, ठीक है। यहाँ पे हम आते हैं यहाँ पे, ठीक है, ये आप देख सकते हो सेकंड स्टेज की बात कर रहा है। कौन सा सेकंड स्टेज? सेकंड स्टेज में दो पार्ट होंगे, एक पार्ट तो ए होगा और एक पार्ट होगा बी, ठीक है। जो अभी तक हमने सिलेबस दिखाया है वो किसका है, बी पार्ट का है, जिसमें सिर्फ आपका टेक्निकल आएगा या इंटर के बच्चों के लिए इंटरमीडिएट में सिर्फ फिजिक्स और मैथ आएगा। उसके लिए कितने क्वेश्चन होंगे, पैंतीस, वो सॉरी पिछहत्तर क्वेश्चन होंगे। अब मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो हैं वह कितने हैं, पैंतीस हैं, ठीक है, पैंतीस परसेंट लाने हैं। अब बात करते हैं Set-A के सिलेबस के बारे में, ठीक है। Set-A के सिलेबस के बारे में क्राइटेरिया वही है आपका जो पहले क्राइटेरिया था, ठीक है। जैसे जनरल के लिए चालीस परसेंट, ओ बी सी के लिए कितना और एस सी एस टी के लिए तीस परसेंट, ठीक है। बट एस टी के लिए, सॉरी एस टी के लिए पच्चीस परसेंट होता है। इसमें क्वेश्चन आने वाला है आपका नब्बे मिनट में सौ क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। क्या क्या सब्जेक्ट आएगा यहाँ पे देख लो, मैथ्स आएगी, रीजनिंग आएगी, आपकी बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग और आपकी बेसिक अवेयरनेस आएगा, जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर्स, ठीक है। बट आपको ये याद रखना है, ये वाला जो पोर्शन है ये अच्छे से कर लेना, क्योंकि ये बेसिक इंजीनियरिंग से रिलेटिव है, ठीक है। तो ये था इसका सिलेबस, मैं आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को एक लाइक तो बनता है, ठीक है, और शेयर ज़रूर कर देना ताकि दूसरे लोगों का भी फ़ायदा हो जाए। और आप हमारी वीडियो पे अगर बने रहना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और इससे पास में बेल आइकन ज़रूर दबाना ये वाला, ताकि इससे नेक्स्ट वीडियो वो आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद।